हेलो दोस्तों, आप लोगों को मेरे चैनल गुलाबी STUDY CLASSES में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग Biology के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे जो परीक्षा में बार-बार पूछे जा चुके हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
आपका प्रश्न है, आम का वनस्पति नाम क्या है? आम का वनस्पति नाम क्या है? तो आम है, मेंजीफेरा इंडिका है, डोकस कैरोटा है और ये सभी। तो आम का वनस्पति नाम क्या है बताओ, इसका आंसर क्या होगा? तो इसका right answer option number B Mangifera indica. ठीक है, आपका नेक्स्ट प्रश्न है, दलहन पौधे संबंधित है। दलहन पौधे संबंधित है, तो इसमें से चारों ऑप्शन में से क्या आंसर सही होगा दोस्तों बताओ। दलहन पौधे संबंधित है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी लेग्यूमिनोसी। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न है, चाय के पौधों का वनस्पति नाम क्या है? चाय के पौधों का वनस्पति नाम क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो इसका right answer option number B Thea sinensis. ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है, मटर पौधा क्या है? मटर पौधा क्या है? पुष्प है, शाक है, झाड़ी है या इनमें से कोई नहीं? तो बताओ मटर पौधा क्या है? तो इसका right answer option number B शाक। मटर पौधा शाक है। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, लौंग होता है एक क्या होता है? पुष्प, सु-, शुष्क पुष्प कलिका, बीज, फल या फिर छाल। तो लौंग होता है एक शुष्क पुष्प कलिका, बीज, फल या छाल। बताओ इन चारों ऑप्शन में से आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए शुष्क पुष्प कलिका होता है लौंग। ठीक है, अगला प्रश्न है, फूल गोभी के पौधों का कौन सा भाग खाया जाता है? तो ऑप्शन में है पुष्पक्रम, पत्तियां, जड़ और ए एवं बी। तो इनमें से राइट आंसर क्या होगा बताओ दोस्तों। इसका right answer option number A पुष्पक्रम। पुष्पक्रम इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, पौधों के किस भाग से कॉफी प्राप्त होता है? जड़ों से, पत्तियों से, बीजों से, फलों से। इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, बताओ इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए जड़ों से। ठीक है, आपका अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक मानव निर्मित धान्य है? तो मानव निर्मित धान्य कौन है बताओ, इन चार ऑप्शन में से क्या आंसर होगा दोस्तों।
तो इसका right answer option number B triticale. Triticale इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आपका अगला प्रश्न है, विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? संतरा, नींबू, नारंगी या फिर आंवला। विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है संतरा, नींबू, नारंगी या फिर आंवला। चारों ऑप्शन में से कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों बताओ। तो इसका right answer option number D आंवला। आंवला जो है वो विटामिन की सबसे अच्छा स्रोत माना जाता है। आपका अगला प्रश्न है, तंबाकू की पत्तियों में होता है। तो तंबाकू की पत्तियों में क्या होता है दोस्तों? इन चार ऑप्शन में से कौन सा आंसर सही हो सकता है? आप लोग प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो इसका राइट आंसर है निकोटीन, है ना। तंबाकू की पत्तियों में निकोटीन होता है। आपका अगला प्रश्न है, भारत की प्रमुख धान्य फसल है? गेहूं, मक्का, चावल, ज्वार, है ना। तो इन चारों ऑप्शन में से क्या आंसर सही होगा? भारत की प्रमुख धान्य फसल बताओ क्या है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी चावल। भारत की प्रमुख धान्य फसल चावल है दोस्तों। अगला प्रश्न है, दालें किसका एक अच्छा स्रोत होता है? प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट या सेलुलोज। बताओ दालें किसका एक अच्छा स्रोत होता है? प्रोटीन का या फिर वसा का या फिर कार्बोहाइड्रेट का या फिर सेलुलोज का। बताओ दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर option number A protein. Protein इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, किस वनस्पति खाद्य में अधिकतम प्रोटीन होता है? अरहर, सोयाबीन, मटर, चना। किस वनस्पति खाद्य में अधिकतम प्रोटीन होता है? तो बताओ इसका सही उत्तर। इसका सही उत्तर है option number B soybean. Soybean में सबसे अधिकतम प्रोटीन होता है। आपका अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? मक्का, ज्वार, मटर, चना। तो बताओ निम्नलिखित में से कौन सी फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है? इन चारों ऑप्शन में से सही उत्तर बताओ। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी मटर। मटर इस प्रश्न का सही उत्तर होगा, जो फसल मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर कर देती है। कौन? मटर। अगला प्रश्न है, दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है? तो किस भाग से प्राप्त की जाती है? ऑप्शन दिया है पुष्प, जड़, छाल या फिर पत्तियां। तो बताओ दोस्तों इसका सही उत्तर क्या होगा? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।
इसका राइट आंसर है छाल। छाल इस प्रश्न का सही उत्तर होगा। आपका अगला प्रश्न है, तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देवदार से, चीड़ से, माइकम से या फिर नेटम से। बताओ दोस्तों, तारपीन का तेल किससे प्राप्त होता है? सही उत्तर बताओ दोस्तों। इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी, चीड़ से। तारपीन का तेल जो होता है वह चीड़ से प्राप्त होता है। आपका अगला प्रश्न है, लिटमस प्राप्त होता है जीवाणु से, शैवाल से, कवक से या फिर लाइकेन से। बताओ दोस्तों, लिटमस किससे प्राप्त होता है इन चार ऑप्शन में से? तो इसका सही उत्तर होगा लाइकेन से। लाइकेन से लिटमस को प्राप्त किया जाता है। ठीक है दोस्तों, आपका अगला प्रश्न है, पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? तो किसके द्वारा होता है? ऑप्शन में दिया है फ्लोएम, त्वचा, जाइलम, केशिका। पौधों में जल का परिवहन किसके द्वारा होता है? बताओ सही उत्तर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर है option number C, xylem. Xylem के द्वारा पौधों में जल का परिवहन होता है। ठीक है दोस्तों, आपका अगला प्रश्न है, भूमि में पौधों की जड़ों के लिए उपलब्ध जल होता है गुरुत्वीय जल, आर्द्रताग्राही जल, केशिका जल या फिर इनमें से कोई नहीं। तो बताओ, भूमि में पौधों की जड़ों के लिए उपलब्ध जल होता है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, केशिका जल। केशिका जल इस प्रश्न का एकदम सही उत्तर होगा दोस्तों। आपका लास्ट प्रश्न है इस वीडियो का, पौधों की वृद्धि के लिए कितने आवश्यक तत्वों की जरूरत होती है? पौधों की वृद्धि के लिए कितने आवश्यक तत्वों की जरूरत होती है? पाँच दिया है, ग्यारह या फिर पंद्रह या फिर सोलह। बताओ दोस्तों, इसका एकदम सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी, सोलह। सोलह इस प्रश्न का सही उत्तर है। तो यह वीडियो आप लोगों को कैसा लगा दोस्तों, आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और मेरा यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलना। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।